आज मैं आपको सिखाऊंगी कि आपने अपने मुंबाइल फोन से जो हमारा इंकम टेक्स का न्यू पोर्टल इंट्रड्यूस हुआ है वहाँ से आपने अपना पैन नंबर अपने अधार नंबर के साथ कैसी लिंक करना है तो उसके लिए हम सबसे पहले अपनी इंकम टेक्स की वेबसाइट पे जाएंगे www.incometex.gov.in तो देखिए फ्रेंट्स यहाँ पे हमारी जो साइट है इंकम टेक्स की न्यू पोर्टल जो इंट्रड्यूस हुआ है वो ओपन हो चुका है तो यहाँ पे हमने सबसे पहले तो देखिए फ्रेंट्स यहाँ पे हमारे पास दो ओप्शन्स दिखाई दे रहे हैं लिंक अधार के हमने फर्स्ट वाले ओप्शन को सिलेक करना है जो हमारा सेकिन वाला ओप्शन है लिंक अधार with three dots यह हमारा status चेक करने के लिए है कि हमारा pan number जो है वो अधार number के साथ लिंक हो गया है या नहीं यह मैं आपको अधार लिंक करने के बाद एक बार view करवा दूँगी तो इसके लिए हम अपना first option जो है लिंक अधार का उस पे click करेंगे तो देखे फ्रेंग्स यहां पे हमारे पास details जो है वो open हो चुकी है यहां पे हमने सबसे पहले अपना pan number फिल करना है AFZPK8719C और यहां पे हमने अपना अधार number फिल करना है 855-4980-6963 और यहां पे हमने अपना name as पर अधार जो है वो फिल करना है और यहां पे हमने अपना mobile number फिल करना है और देखे यहां पे हमारे पास दो options नीचे दिखाई दे रही है I have only year of birth in अधार कार्ट I agree to validate my अधार details यहां पे इन दोनों options का मतलब है कि अगर आपके पास आपके अधार कार्ट पे year of birth only mention है तो आप यहां पे क्लिक करेंगे अगर आपके अधार कार्ट पे full आपका date of birth है तो यहां पे क्लिक करेंगे तो मैं यहां पे I agree to validate my अधार details परे क्लिक करूंगे यहाँ पर मैंने कर दिया लिंक अधा तो देखे फ्रेंड्स यहाँ पर आपने जो मुबाइल नंबर फिल किया था वहाँ पर एक OTP गया होगा आपको वो OTP लेके यहाँ पर फिल करना है तो यहाँ पर मैंने ADP फिल करने के बाद इसे Saturday कर देना है तो देखे फ्रेंड्स यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है अधार पैनलिंकिंग completed successfully तो यहाँ पर मैंने OK कर देना है तो उसके बाद अगर हमें व्यू करना है कि हमारा जो अधार कार्ड है वो pan card number से link हो गया है या नहीं तो हमें जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था second वाला option with three dots जो है वो choose करना है तो यहाँ पे हम click करेंगे और हमारा जो pan number था यहाँ पे वो fill करेंगे AFZPK A719C और यहाँ पे हम अपना अधार number जो था वो fill करेंगे और view link अधार status पे click कर देंगे तो देखिए friends यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है your अधार pen linking request has been sent to UIDAI for validation यहाँ पे जो request है वो submit कर दी गई है और इसके थोड़ी देर बाद आप जो है वो status चेक कर सकते हैं यहाँ से और ऐसे आप जो है वो income tax site पे without login अपना जो status है यहाँ अपना अधार card number जो है pen card number से link कर सकते हैं thank you friends and keep watching Enzyme Institute अधार card number ओल्ड झाल झाल